नमस्कार, आप देख रहे हैं City Tehelka और मैं आपके साथ वंदना कादियान। तो चलिए शुरुआत करते हैं दिन भर की मुख्य हेडलाइंस के साथ। टिड्डी दल की सोनीपत के रास्ते से Panipat जिले में जल्द प्रवेश करने की संभावना। जिलाधीश ने समालखा व इसराना खंड के किसानों से की अपील, टिड्डी दल से बचने के लिए आवाज वाले सभी यंत्र लेकर रहे तैयार। कृषि अधिकारी ने दी जानकारी, गांव-गांव में जाकर किसानों को टिड्डी दल के बारे में किया जा रहा सचेत। 11 मार्च को लिफ्ट लगवाने के लिए समालखा से नूह जिले में बुलाकर युवक का अपहरण कर 10 लाख की फिरौती मांगने वाले दूसरे आरोपी को भी CIA 1 की टीम ने किया काबू। आरोपी की पहचान फैसल खान निवासी नवाबगढ़ जिला मेवात के रूप में हुई। आइए अब नजर डाल लेते हैं कोरोना अपडेट्स पर। जिले में बढ़ता कोरोना महामारी का प्रकोप, सामूहिक संक्रमण का लगातार बढ़ रहा खतरा। आमजन सहित डॉक्टर्स भी आने लगे कोरोना की चपेट में। एक साथ 7 नए मामले आए सामने। सिग्नस हॉस्पिटल के डॉक्टर समेत 3 नए मामले आए सामने। ओपीडी सेवाएं हो सकती है बंद, अस्पताल को किया गया सैनिटाइज। गांव अलूपुर का 28 वर्षीय व ददलाना का 26 वर्षीय युवक भी मिले कोरोना पॉजिटिव, क्षेत्र में मचा हड़कंप। मतलोडा की 45 वर्षीय महिला व गांधी कॉलोनी का 34 वर्षीय व्यक्ति भी मिले संक्रमित। परिजनों के सैंपल लेकर सभी को किया गया होम क्वारंटीन, आसपास के लोगों की की जा रही स्क्रीनिंग। स्वास्थ्य विभाग पॉजिटिव पाए गए मरीजों के संपर्क में आए लोगों को कर रहा ट्रेस। जिले में कोरोना संक्रमित रोगियों की संख्या का आंकड़ा पहुंचा 174 पर, एक्टिव केस की संख्या हुई 67। ठीक होने वाले मरीजों ने शतक को किया पार, वहीं 7 की अब तक हो चुकी है मौत। बिशन स्वरूप कॉलोनी में 6 वर्षीय मासूम की होद में गिरने से हुई मौत, मकान मालिक की चूक। 6 साल पहले भी 7 वर्षीय मासूम की इसी होद में गिरने से हुई थी मौत, मकान मालिक ने होद को अब तक भी नहीं करवाया था कवर। हरियाणा में पंचायत चुनाव को लेकर बजा बिगुल, समालखा ब्लॉक में चुनाव प्रक्रिया शुरू। समालखा बीडीपीओ ने दी जानकारी, 29 जून को चुनाव की पहली प्रक्रिया के लिए सभी सरपंचों, पंचों और ब्लॉक समिति सदस्यों को किया गया सूचित। Panipat के सेक्टर 25 की सड़क बनने से पहले ही लगी धंसने। सेक्टर वासियों के 2 साल के लंबे इंतजार व लगातार उठाई गई मांग के बाद शुरू हुआ था सड़क निर्माण का कार्य। सांसद संजय भाटिया ने समालखा माता मंदिर के हॉल में किया मीटिंग का आयोजन, सुनी लोगों की समस्याएं। सांसद ने शहरवासियों की मांग पर भापरा रोड तथा हथवाला रोड के सामने अंडरपास बनाने पर किया विचार। आइए अब दिखाते हैं खबरें विस्तार से।
20वां दिन है, लगातार पेट्रोल और डीजल पर कीमत बढ़ रही है और आज 80 रुपए के करीब जो है पेट्रोल और डीजल हो गया। और पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि डीजल का भाव पेट्रोल से भी ज़्यादा हो गया, जबकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पेट्रोल का और डीजल का, कच्चे तेल का बहुत सस्ता भाव हुआ हुआ है और यहाँ महंगाई हो रही। दोनों केंद्रीय सरकार ने भी और हरियाणा सरकार ने भी कोरोना के बाद जो है टैक्स लगाया, उसका पेट्रोल डीजल का भाव बढ़ाया और आज ऐसी स्थिति है सबसे ज़्यादा मार जो है गरीब आदमी पड़ेगी, इन्फ्लेशन बढ़ेगी और किसान पर ख़ास तौर पर इसकी मार पड़ेगी, क्योंकि किसान का अब बिजाई का समय है, उसको डीजल की ज़रूरत है, उसको अपने ट्यूबवेल में डीजल की ज़रूरत पड़ती है, बाई के लिए डीजल की ज़रूरत पड़ती है और डीजल का भाव हर रोज़ बढ़ रहा है। यहाँ तक कि ये कहा जा रहा है कि 2000 रुपये किसान के खाते में डाले तो 4000 रुपये प्रति ड्रम तो डीजल का भाव बढ़ गया, तो लागत तो बढ़ रही है किसान की और आमदनी घट रही है। तो हमारी सरकार के समय में हरियाणा में डीजल पूरे देश में सबसे सस्ता था, चाहे पंजाब हो, राजस्थान हो, दिल्ली हो। और क्योंकि वैट जो है केवल 9.24 वैट लगाया था हरियाणा सरकार ने, और अब जो है ये बीजेपी की सरकार आने के बाद हरियाणा में ये वैट डबल कर दिया इन्होंने, और अब कोरोना के समय में भी 1 रुपया डीजल बढ़ा दिया। तो ये किसान पर मार पड़ेगी और इससे डीजल और पेट्रोल महंगा होने से ट्रांसपोर्टेशन महंगी हो जाती है, हर वर्ग पर खाद्य सामग्री भी महंगी हो जाएगी, इन्फ्लेशन बढ़ जाएगी, बड़ा भारी नुकसान होगा मेरा, और किसान की लागत बढ़ जाएगी, आमदनी घट जाएगी। तो मेरा तुरंत हरियाणा सरकार से है ये वैट जो है वापस ले, बढ़ा हुआ वैट वापस ले, जो कोरोना के समय में डीजल की कीमत बढ़ाई वो वापस लें, और केंद्र सरकार से भी यही है कि वो अपना जो बड़े।
4868 थे जो टोटल 5 स्टार मोटर हम पे अवेलेबल थी जी, वो सारी हम पे आ गई। अब तक 3268 हमने इंस्टॉल कर दी ऑलरेडी। कोई आप समझो कि 3288 हो गई जी, और समझो कि 1500 के करीब रहे हैं जो अगले एक हफ्ते 10 में, क्योंकि इन दिनों में बरसात हुई ना जी, वो बरसात करके थोड़ा सा डिले हुआ है, 3-4 बार आ गई। नंबर 2, इसके अलावा हमने पावर सेक्टर में एक और करा है कि जहाँ कुछ लोगों की शिकायत आ रही थी कि जी 10 से 2 शेड्यूल कर दिया, एक जगह 2 से 6 कर दिया, तो लोगों का ये था कि 12 बजे के बाद और 2 बजे के बीच में गर्मी होती है, वो दोनों तरफ ही उन लोगों को दिक्कत आती है। 10 से 12 में भी आती है, 2 से 6 में भी आती है, 12 से 2 का जो टाइम है, तो उस पर हमने रिकंसीडर करा और करके ये कराए कि 4500 आदमी तो जगमग योजना में है जी। इसके बाद हमने कोई 1000 गांव और निकाल दिए, 900 और 1000 के बीच में 940 है, 960 कुछ है, जिनमें 60% से कम जो लॉस था या 60% से माइनस लॉस है, उनको भी हमने 12 से 4 में कवर कर दिए। वो केवल 12 से 4 करे हैं।
4500 गांव 24 घंटे हो गए। इनमें 12 से 4 हमने वो कर दिया कि जिनमें 60% से कम लॉस है, जहाँ लोग नहीं लाइट बिल पे करें और करें, उनको दोपहर में बिजली दी जाए ताकि छोटे बच्चों को दोपहर के टाइम समय में कोई दिक्कत नहीं आए।
टाइम स्लॉट क्या किया जी इनका?
जो बिल्कुल 80-90% तक जिनका जो बिल नहीं पे करते उनमें हम नहीं दे सकते, क्योंकि हमारा शेड्यूल बढ़ गया। आजकल हमें जो नए धान जहाँ लग रहे हैं वहाँ हमें 8 घंटे पूरा खेत भर के रखना पड़ता है पानी से। तो 8 घंटे 8 घंटे मतलब 24 घंटों को हमने 8-8 से 3 बार डिवीजन कर दिया
सर थोड़ा सा रोकना चाहूँगा आपको। एक ये 4500 प्लस 1000 गाँव, इनमें कब से कब तक बिजली आएगी अब?
जी। इनमें रात को तो पूरी रात सब जगह ही है, पूरे जितने हरियाणा गांव में सब जगह रात को बिजली तो रहती कि इनके कहीं तूफान आ जाए, आंधी आ जाए तो पेड़ टूटते हैं।
ठीक है, वो ब्रेकडाउन की स्थिति है। दिन में क्या रहेगा सर शेड्यूल?
हम दिन में जो है 4500 गाँवों में तो रहेगा जी पूरे दिन, उनमें तो ना दिन में जाएगी ना रात में जाएगी।
24 घंटे बिजली।
इसके बाद 900 से 1000 जो गांव है उनमें 12 से 4 बजे तक दोपहर में बिजली रहेगी, वो कट नहीं।
वो 24 घंटे वाले देखभाल वाले हैं। सर इनमें वैसे कितनी मिलती है बिजली इनमें अभी दिन में जो?
दिन में अभी जो चल रही है रात के 12 घंटे हैं, और जो 4500 गाँव है उनमें दिन में भी 12 घंटे हैं, रात को भी उनमें तो 24 घंटे हैं। अब जो पीछे 3000 गाँव ना 2500 गाँव रह गए उनमें 1000 गाँव ऐसे हैं जिनमें हमने 12 से 4 कट जो है वो नहीं लगा रहे, क्योंकि दोपहर में पीक आवर्स होते हैं गर्मी के, जो खेत में काम करके आता है, कोई फैक्ट्री में काम करके आता है, उसने दोपहर सोना होता है। तो 12 से 4 हमने 1000 गांव और ऐड कर दिए जिनमें लाइन लॉस 60% से कम है, उनको भी इसमें कर दिए थे।
तो अब कुल मिला के जो ये 60% से कम लाइन लॉस वाले गांव हैं सर, इसमें कितने घंटे की पावर सप्लाई जाया करेगी अब?
हाँ, वो इनमें मैंने फिर बताया, मैं आपको ब्रेक कर रहा हूँ, 4500 जो गांव है उनमें तो 24 घंटे रहेगी, और ये जो 900 से 1000 गांव जो दूसरे एडिशन हुए हैं इसमें हमारा 4 घंटे 12 से 4, बाकी रात पूरी रात चलेगी,
24 घंटे, ठीक है।
16 घंटे होगी सर टोटल।
मतलब 16 घंटे रहेगी। तो दूसरों में भी 16 घंटे, पर उसमें 16 में किसी में 10 से 2 ब्रेक आ गया, किसी में 2 से 6 आ गया।
ठीक है सर।
इनको प्रायोरिटी हम ये दे रहे हैं कि इनके दोपहर के टाइम हम कहीं से मैनेज करें, इनको बिजली देंगे,
इनको 4 घंटे लगातार बिजली मिलेगी।
सर डिस्ट्रिक्ट वाइज कुछ है कि किस डिस्ट्रिक्ट के कितने गांव, कुछ ऐसा डाटा है कि किस डिस्ट्रिक्ट के सबसे ज्यादा?
लगातार देंगे। है जी, अंदाजन 900 से 1000 गाँव है।
नहीं नहीं नहीं, किस जिले के कितने?
अब जैसे आज मुझे नारनौल से किसी का फ़ोन आया कि साहब हमारे ऐसे दिक्कत है, तो मैंने एससी को भी चेक करा और जो चीफ इंजीनियर उनसे, उन्होंने बताया कि जी 6 गांव ऐसे हैं जिनमें 60% से ऊपर लाइन लॉस है, उनके फ़ोन आए होंगे, उनके यहाँ दिक्कत है, बाकी सब जगह ठीक है। क्योंकि जो नॉन पैडी एरिया है ना जी, वहाँ तो हमें प्रॉब्लम है ही नहीं। पैडी एरिया में ये प्रॉब्लम है, जो नॉन पैडी एरिया उसमें हम कहीं भी कट नहीं लग रहा, उनमें दोपहर में बिजली 12 से 4 रहती है।
कुल मिला के सर 4500 ये 1000, ये 5500 तो ही हो गए, बचे 1000 के करीब गांव।
एक जी 5,500 गाँव में, मतलब 4.5 में तो 24 घंटे है जी, वहाँ तो रात को भी है दिन को भी है।
हाँ, 4.5 में 24 घंटे, 1000 में 16 घंटे।
1000 में दोपहर 12 से 4 कट नहीं लगेगा। इसकी जो ठीक लैंग्वेज आएगी वो जाएगी कि उन्हें दोपहर में बिजली की परेशानी नहीं होगी, 12 से 4 बजे तक उनके कोई कट नहीं लगेगा।
दोपहर में बिजली नहीं कटेगी, बात वो है।
बढ़िया सेंटेंस है कि उन्हें 12 से 4 उनके कोई कट नहीं लगेगा, बिजली आएगी।
उनकी बिजली आएगी जी। और जो बाकी हैं उसके अंदर भी 16 घंटे रहेगी, लेकिन 12 से 4 में लग सकता है उनके।
और ये उनमें कट रहेगा। दो नहीं, कईयों में 2 बजे से 6 बजे तक है, कईयों में 10 से 2 बजे तक है।
अच्छा
तो मतलब उन्हें जो 2 से 4 के बीच में दोनों तरफ ही नुकसान आ रहा है।
तो सर ये जो गांव है जिनमें लाइन लॉस 60% से ज़्यादा है,
ये 60 से ज़्यादा जिन गाँव में है उनमें दोपहर में 12 से 4 नहीं मिलेगा, उनमें 10 से 2 कट लग सकता है, उनमें 2 से 6 लग सकता है।
हाँ, उनमें क्या स्थिति है?
क्लियर हो गया ना जी।
ठीक है
ट्यूबवेल पे थोड़ा सा मैं और बता दूं, ट्यूबवेल पे हमारे 3288 में तो अभी इंस्टॉल हो गए, बाकी जो रह गए आप समझो कि 1600 के करीब, उसमें अभी हम लगा देंगे, अगले 10 दिन में लग जाएगा जी।
बाकी गांवों में पहले की स्थिति
तीसरा जो मोनोब्लॉक के लिए हमारी रिक्वायरमेंट है वो 1500 1550 ट्यूबवेल हैं जो लोगों ने डिमांड करी है, उनको हम अभी दे रहे हैं जी। उनका वो क्लियर हो गया, नोटिफिकेशन भी हो गया, एस को मैसेज चले गए कि इन्हें बाज़ार से अपनी मोटर लें जो गवर्नमेंट से अप्रूव्ड है। मतलब वो पहले में 4 स्टार थी, अब 2 स्टार हो गई, जो नए में आ गई वो 5 स्टार नहीं है। वो अपनी बाजार, क्योंकि पानी 20, 40, 60 फुट तक पानी है, वो गहरा ज़्यादा नहीं है, तो उसमें समरसीबल की ज़रूरत नहीं। समरसीबल तो बहुत गहरा पानी हो तो वहाँ आपको पानी उठाने के लिए ज़रूरत पड़ती है। ये क्लियर हो गया जी।
जी सर।
ये
ये नहीं हुआ जी क्लियर, एक बार और बताओ।
एक बार मोनोलॉग वाला दोबारा बता दीजिएगा जी।
मोनोब्लॉक का ऐसा है जी कि जहाँ 20 फुट से लेके 60 फुट तक पानी गहरा है ज़मीन में नीचे, उसके लिए समरसीबल ट्यूबवेल की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए हमने कराया कि मोनोब्लॉक लोगों की डिमांड है, जैसे ऐलनाबाद सरसा डिस्ट्रिक्ट है, आपका जींद है, पार्ट ऑफ हिसार है, हिसार में कुछ पॉकेट्स हैं, कुछ कुरुक्षेत्र में, जो लोग कहते हैं कि जी हमें मोनोब्लॉक देते हैं, तो उन्हें मोनोब्लॉक की हमने परमिशन दे दी। सर्वे हमने करा कुछ 7400 लोगों का, जिसमें से कोई 1500 लोग ये चाह रहे हैं कि जी हमें वो कर दो, मोनोब्लॉक का दे दो, तो उन्हें मोनोब्लॉक की हमने परमिशन दे दी। वो अपना बाज़ार से अपनी मोटर स्टार जो गवर्नमेंट से अप्रूव्ड है वो ख़रीद के अपना लगा सकते हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
1500 कितने हैं सर टोटल? 1500
वो 1500 के करीब है जी, 10-5 ऊपर नीचे हो सकते हैं।
अब वो क्लियर है।
पहले जो आया हमारा उसमें यह आया था 1271 आए थे नंबर पूरा, पर उसके बाद अभी कोई 2000 में और सर्वे हुए, तो हमारा ये अंदाज़ा है कि 250-300 उसमें हो जाएंगे, तो मोटा मोटा अंदाज़ा है 1500।
सर, जो 5 स्टार की जो मोटर थी, इससे पहले जो लगानी थी, करीब 3200 के करीब लग भी चुकी है।
जी।
बाद में पता चला कि वो नॉर्म्स के हिसाब से वो 5 स्टार नहीं 3 स्टार की मोटर है। तो ऐसी स्थिति में जिस किसान से पैसा 5 स्टार का बता करके लिया जा रहा है,
नहीं, 5 स्टार जो 3288 हमने दी है सभी 5 स्टार।
मुख्यमंत्री ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही है कि बाद में ये पता चला है, अभी हाल ही में जो मुख्यमंत्री की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, कि वो 3200 जो मोटर है 5 स्टार की ना होकर के वो 3 स्टार कैटेगरी की थी। अब अपग्रेडेड 5 स्टार की मोटर अलग से लेकर के आई है।
देखिए, हमने क्या करा था कि हमारा वो नहीं है, bureau of energy central government की एक एजेंसी है, जैसे ISI mark करते हैं, उनमें और मैन्युफैक्चरर्स में एक एग्रीमेंट होता है। उन्होंने उसको 5 स्टार की जगह उसकी रेटिंग 3 स्टार कर दी। मशीन वही है, सारी कंपोजिशन वही है, उसमें कोई फ़र्क नहीं है। वही उसमें उन्होंने 5 स्टार मोनोग्राम बदल दिया, 3 स्टार हो गया। अब वो 3 स्टार हमने जब ये लोगों में मैसेज दिया, बुकिंग हो रही थी 5 स्टार की, तो लोगों को ये ना रहे कि जी हमें 5 स्टार कह के 3 स्टार दे दिया, हम ये बदनामी क्यों लेते। ये हमने कहा कि जी हम पे 5 स्टार 4868 है, वो मैन्युफैक्चर होनी बंद होगी, अब उसकी जगह 3 स्टार है, स्पेसिफिकेशन हुई है। आप 3 स्टार लें तो हम आपको मंगवा के दे दें। अब अगर लोग हमें कहेंगे कि हमें 3 स्टार मंगा दो तो हम वो 3 स्टार बननी शुरू होगी, हम 3-4 महीने में आ जाएगी, डिलीवरी आएगी जैसे हम दे देंगे। वो कहते हैं नहीं 5 स्टार ही चाहिए, तो हम उनका पैसा ब्याज समेत वापस कर देंगे। ये है इसका टोटल।
अच्छा।
अब आपके क्वेश्चन में क्या था, सीएम साहब क्या कहेंगे जो है वो मैं आपसे बता रहा हूँ। उन्होंने ठीक ही कहा होगा, उन्हें सारा डेटा मिलता है, मैं नहीं मानता उन्होंने कोई दूसरी बात कही
लेकिन मंत्री जी सवाल ये कि आप कह रहे हैं एक तरफ तो बिजली सरप्लस है
है जी।
हमारे पास बिजली सरप्लस है, कोई कमी नहीं है, तो फिर ऐसे इस मौसम में बाकी आपने 1000 गाँवों पे दया दृष्टि दिखाई है, बाकी को भी दे दें 1-2 महीने के लिए जब तक गर्मी का सीजन है, क्या दिक्कत है?
हाँ हाँ बिल्कुल, मैं उसमें ये बता रहा हूँ कि ये जो अभी चलता है ना जी, ये हमें पहले ट्यूबवेल नहीं चलते थे, अब ट्यूबवेल 24 घंटे चलेंगे। जो आपने कभी देखा होगा पैडी के खेत, आजकल आप बाहर निकलेंगे ना जी, आपको मीलों तक खेत भरे मिलेंगे, पानी पानी, जैसे बरसात बहुत हुई हो। जिस आदमी को नहीं पता वो समझता है कि बरसात से ही है, सारी ज़मीनें भरी मिलेंगी। तो उसमें एक एक फुट पानी जो खेत का क्यारा है उसमें भर के रखते हैं, तो वो उसमें पानी कंटिन्यूस चलता है। उसे आप 8 घंटे लगातार अगर कट में हम करते हैं कि जैसे 12 से 2 में आपसे 12 से 4, 2 से 6 कराए, वो ये करके कराए कि ट्यूबवेल के मामले में 2.5-3 महीने में लोगों को ये 15 जुलाई से 15 जून से लेके 15 सितंबर तक पीक सीजन होता है। ये करके बिजली का थोड़ा हम ये करते हैं कि हमें सब जगह देनी है, वो उसमें किसान को नहीं मार सकते।
तो किसान को तो सही है।
देखिए सब जगह रिसेशन आया है ना जी, आपके इंडस्ट्रीज में आ गया, आपके जो ये मॉल्स हैं उनमें आ गया, आपके पेट्रोल पंप्स में आ गया, आपके जितने सिनेमा घर हैं उसमें आ गया, हर जगह आया है। पर यहाँ जो है किसान आज भी अपनी फसल पहले से 5% फालतू लेके आ रहे हैं, तो हमें जो है उन पे बहुत डिपेंडेंट रहना पड़ता है। हमारे 65% लोग जो है आज भी एग्रीकल्चर मुनहसर है, इस करके हम उनको तो कोई प्रॉब्लम दे ही नहीं सकते ना।
जी
एक जो कंप्लेंट नंबर जारी किया था उस पर क्या स्टेटस है सर? काफ़ी उसमें शिकायतों का निवारण हो रहा है।
है जी।
जो बिजली की शिकायतों के लिए 191 हेल्पलाइन नंबर जो जारी किया गया था जी, क्या स्थिति है, कैसे काम हो रहा है जी उसमें?
वो 1912 पे है जी, उस पर जो आते हैं हम रीड्रेस करते हैं।
हाँ जी, हाँ जी, 1912।
नंबर 2, मैंने मेरा नंबर जो 9416048386 सार्वजनिक कर रखा है। आपने अभी देखा होगा khabre फास्ट एक प्रोग्राम था, उस पर वो ऑनलाइन लोगों को ले रहे थे, मेरे से क्वेश्चन पूछ रहे थे। तो कुछ जगह से ऐसी शिकायतें आई। एक यमुनानगर का केस है, जाओ के अम्बाला में, कहने लगे जी हमारे 8,000 का वो हुआ। मैंने उसे कहा कल SDO आएगा, अगले दिन ठीक हो गया। उन्हीं न्यूज़ चैनल ने अगले दिन उसे दिखा दिया कि साहब वो उसका वो रीड्रेस।
खबरें अभी तक पे था वो, खबर अभी तक
khabre फास्ट में था या khabre अभी तक में था।
चलो ये दोनों का
तो
बाद में देख लो 1-to-1 में मैं सबके खराब करा
कोशिश ये कर रहे हैं, मैं तो खुला हूँ जी, मेरे से कोई भी सवाल पूछो आप जो है वो कर।
जी, वो
नहीं नहीं सर, वो कुछ और आपके वो डेविल्स एडवोकेट बन रहा था जी, आपके मुंह से कुछ निकलवाना चाह रहा था, वो हम चाहते नहीं।
आपके
आपके मुंह से निकल।
जो निकाला था वो सही करवा रहा था, मैं निकलवा नहीं रहा था।
में पंचायत चुनाव को लेकर बिगुल बज गया है, क्योंकि प्रधान सचिव विकास एवं पंचायत विभाग हरियाणा सरकार के आदेशों को लेकर खंड विकास एवं पंचायत अधिकारी रवि कुमार ने इस पहली प्रक्रिया को करने के लिए तिथि निश्चित कर दी है। इसमें महिला, अनुसूचित जाति, महिला और पिछड़ा वर्ग की आरक्षित सीटों को लेकर खंड विकास एवं पंचायत कार्यालय में आगामी 29 जून को इस प्रक्रिया को करने के लिए सभी सरपंचों, पंचों और ब्लॉक समिति सदस्यों को सूचना देने का कार्य कर दिया गया है। वहीं इस बारे में समालखा BDPO ने जानकारी देते हुए बताया कि समालखा ब्लॉक में पंचायत से जुड़े करीब 478 पद है, जिसमें सरपंच, पंच और ब्लॉक समिति के सदस्य शामिल हैं। उन्होंने बताया कि समालखा ब्लॉक के 32 गांवों में 419 पंचों में से 32 पंच पिछड़ा वर्ग, 113 महिलाओं के लिए और 39 पद अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। इसके अलावा
पंचायत का जो आम जनरल चुनाव है वो जनवरी माह में होना है। उसके लिए जो पहली प्रतिक्रिया है कि पंचायतों के जो रिजर्वेशन है उसके ड्रा निकाले जाएंगे 29 तारीख को माननीय उप अधिकारी नागरिक की देखरेख में, जिसमें खंड समालखा के 32 सरपंच, 27 पंचायत समिति सदस्य और 419 पंचों के से महिला रिजर्वेशन जनरल वो निकाले जाएंगे। इसलिए ये पहली प्रतिक्रिया शुरू हो चुकी है।
करीब 197 पंचों के लिए अनारक्षित पद शामिल हैं। अब देखना यह होगा कि 29 जून को समालखा ब्लॉक की 32 पंचायतों में किन किन वार्डों में पंच, सरपंच और ब्लॉक समिति पदों के लिए महिला, अनुसूचित जाति, महिला एवं पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित होते हैं। समालखा से City Tehelka के लिए रतन लाल की रिपोर्ट।
संजय भाटिया ने समालखा माता पुली रोड स्थित माता मंदिर के हॉल में मीटिंग का आयोजन किया, जिसमें उन्होंने लोगों व कार्यकर्ताओं की समस्याएं सुनी। कुछ लोगों की समस्याओं के समाधान के लिए अधिकारियों को फोन पर ही निर्देश दिए गए, तो वहीं कुछ लोगों को आश्वासन दिया गया। सैनी समाज धर्मशाला लाइन पार वार्ड 16 में पैसों के आधार पर लटकी धर्मशाला के अनुदान के लिए सांसद ने 5 लाख रुपए देने की बात कही। शहरवासियों ने मीटिंग में कहा कि बरसात में समालखा पुल के नीचे जल निकासी की सही व्यवस्था न होने के कारण पानी भर जाता है, जो कि 24 घंटों तक ऐसे ही रहता है, जिससे समालखा वासियों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। वहीं लोगों ने भापरा रोड और हथवाला रोड के सामने अंडरपास बनवाने को लेकर सांसद संजय भाटिया को लिखित में पत्र दिया। भाटिया ने इस विषय पर चर्चा कर दोनों अंडरपास को बनवाने की बात कही। वहीं जीटी रोड स्थित सरकारी अस्पताल में एक्सरे मशीन और अल्ट्रासाउंड मशीन लगवाने की बात कही। वहीं इस बारे में सांसद संजय भाटिया ने क्या कहा, आइए वह भी हम आपको सुनाते हैं।
आई रेलवे से संबंधित आई, जीटी रोड से संबंधित आई, आपसी झगड़े आए, पानी की आई, अंडरपास की आई, सारी समस्याएं आई। और सबको पिछली बार जो समस्या आई थी सबके ऊपर एक्शन लेके उनका विद रिकॉर्ड मैं लेकर आया हूँ। और आज मैंने मीटिंग से पहले वही किया, लेकिन मुझे बड़ी खुशी है कि मेरे समाज के ये जितने भी जागरूक लोग मेरे साथ खड़े हैं, ये जन समस्याओं के प्रति कितने संवेदनशील हैं। बताया गया यहाँ पर जो पुल के नीचे है वहाँ पानी खड़ा होता है, यहाँ पर जो नाला है वो नाला आगे जाके चौक हुआ हुआ है। मेरी कोशिश रहेगी कि ये बारिश शुरू होने से पहले, जो बारिश में समस्या और विकट हो जाएगी, इस नाले की सफाई करवाई जाए और उसके लिए 100% ये आज ही इसके ऊपर एक्शन लूँगा। हिमांशु जी, चौक नहीं है वो चौक।
समालखा से City Tehelka के लिए रतन लाल की रिपोर्ट। जिलाधीश धर्मेंद्र सिंह ने सभी किसानों से की अपील, टिड्डियों से बचाव के लिए अपने आवाज वाले सभी यंत्रों को साथ लेकर रहे तैयार। दरअसल टिड्डी दल सोनीपत के रास्ते से Panipat जिले में सायकाल तक प्रवेश करने की संभावना है, इसलिए डीसी ने विशेष तौर पर समालखा व इसराना खंड के किसानों से अनुरोध किया है कि वे अपने आवाज करने वाले सभी यंत्र तथा सामान साथ लेकर तैयार रहे। इस टिड्डी दल में 60 लाख टिड्डियां हैं, जिनकी लंबाई 10 किलोमीटर तथा चौड़ाई 6 किलोमीटर है। दिन के समय टिड्डी दल प्रवेश करता है तो शोर करके उन्हें भगाना होगा और यदि रात के समय टिड्डी दल आता है तो उन्हें दवाइयों के स्प्रे से भगाया जाएगा। वहीं टिड्डी दल को लेकर अब कृषि विभाग भी अलर्ट हो गया है। वहीं इस बारे में कृषि अधिकारी जितेंद्र सरोहा ने जानकारी देते हुए बताया कि टिड्डियों के बारे में उनके द्वारा किसानों को लगातार सचेत किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि इसका सबसे पहला तरीका है कि जिस समय भी हमें पता चलता है कि टिड्डियां प्रवेश करने वाली है, आवाज करने वाले यंत्रों को बजाना शुरू कर दे, जिसकी आवाज से टिड्डियां उस जगह से बचने का प्रयास करेंगी।
कहाँ पे आप आए हो, क्या कुछ यहाँ पे है?
हम गांव मछरौली में खड़े हैं, हमारे साथ जमींदार भी हैं।
टिड्डियों के बारे में किसानों को सचेत किया जा रहा है मुनादी के थ्रू, इंडिविजुअली सबसे मिलके, पर्सनली मिलके। और इसका जो सबसे पहला तरीका है, जो ही आपको पता लगता है कि टिड्डी आ गई है, तो उसके लिए सबसे पहले हमने आवाज़ करनी है। उसका कोई भी तरीका हम अपना सकते हैं, कोई बाल्टी है, तसला है, प्लेट है या कोई म्यूजिक सिस्टम है। जितनी ज़्यादा साउंड करेंगे उससे टिड्डी उस एरिए से बचने की कोशिश करेंगे। उसके बाद हमारा केमिकल तरीका है, जिसके लिए कुछ दवाइयाँ सरकार ने रिकमेंड की हैं, क्लोरोपायरीफॉस है और इस तरह हैं 2 ग्राम पर लीटर वाटर, जिसका कि स्प्रे करना है फार्मर ने पावर स्प्रे से, ट्रैक्टर माउंटेड पावर स्प्रे। हमने कोशिश की है हर गाँव में जितने भी ट्रैक्टर माउंटेड पावर स्प्रे हैं उन सब को हमने सचेत किया है, उनको सलाह भी दी है कि आप अपने उसमें पानी भर के खड़ा रखें और जो ही ऐसा कुछ होता है उसके लिए तैयारी पूरी करने की कोशिश की जा रही है।
वही केमिकल के द्वारा भी हम टिड्डियों को भगा सकते हैं, जिसके चलते सरकार द्वारा कुछ दवाइयां उपलब्ध कराई गई हैं। समालखा से City Tehelka के लिए रतन लाल की रिपोर्ट।
हम आपको बता रहे हैं कि आज जो 7 कोरोना संक्रमित मरीज पाए हैं उसमें एक डॉक्टर भी शामिल है। निजी हॉस्पिटल में कार्यरत जो डॉक्टर वो भी कोरोना से संक्रमित हुआ है और इससे पहले भी 2 डॉक्टर कोरोना से संक्रमित पाए गए थे। तो तमाम तस्वीरें हम आपको दिखा भी रहे हैं और आपको बता रहे हैं कि जो कोरोना का आंकड़ा है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और इस स्थिति में हम सब लोगों को सुरक्षित रहना चाहिए और सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि जो कोरोना अपनी पकड़ और रफ्तार बना रहा है इससे कहीं ना कहीं जो है लगातार संक्रमण का खतरा भी बढ़ रहा है। आमजन इसको अभी भी हल्के में ले रहे हैं और इस स्थिति में हम सब लोगों को सजग और जागरूक रहना चाहिए, दूसरों को जागरूक करना चाहिए, क्योंकि संक्रमण जो है अपनी रफ्तार पकड़ता जा रहा है और ऐसी स्थिति में जो है कंटेनमेंट जोन इसी को लेकर के, क्योंकि संक्रमण ज़्यादा न बढ़े, ऐसी स्थिति में 53 कंटेनमेंट जोन जो है घोषित किए थे Panipat उपायुक्त द्वारा और उनको अब लागू भी किया जा रहा है, क्योंकि पहले जो कंटेनमेंट जोन बनाए गए थे उसमें खाना पूर्ति हो रही थी, तो अधिकारियों से रिपोर्ट मांगने पर अब उसकी जो है तस्वीरें भी सार्थक नज़र आने लगी है। सेक्टर 12 की तस्वीरें आप देख पा रहे हैं कि यहाँ बैरिकेड्स लगा दिए गए हैं ताकि किसी प्रकार का कोई संक्रमण न फैले और इस स्थिति में हम सब लोगों को जागरूक होना चाहिए। दूसरी अहम खबर हम आपको बताएं, उससे पहले खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो निजी हॉस्पिटल का डॉक्टर कोरोना से संक्रमित पाया गया है, उसी हॉस्पिटल में पहले भी 2 डॉक्टर, महिला समेत 2 डॉक्टर कोरोना से संक्रमित पाए जा चुके हैं। वहां पर अब ओपीडी सेवाएं बंद की जा सकती हैं, जल्द ओपीडी सेवाएं बंद की जा सकती हैं। हम बात कर रहे हैं सिग्नस हॉस्पिटल देवी मंदिर के पास, जहां पर 3 कोरोना से संक्रमित जो है डॉक्टर पाए गए हैं। उनके क्लोज कॉन्टैक्ट क्या रहे हैं उनके बारे में भी स्वास्थ्य विभाग लगातार प्रयास कर रहा है। ऐसी स्थिति में हम सब लोगों को काफ़ी जागरूक रहना चाहिए, क्योंकि लगातार जो है कोरोना अपनी पकड़ बनाता जा रहा है। वहीं आंकड़ा जो है 150 से पार जा चुका है, तो दूसरी तरफ 50 से ज़्यादा संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ चुकी है। तो वहीं जो एक्टिव केस की बात कर रहे हैं तो 50 से ज़्यादा बढ़ चुके हैं। वहीं दूसरी तरफ 100 से ज़्यादा संक्रमित मरीज जो थे वो कोरोना को मात देकर घर भी लौट चुके हैं। तो स्थिति में हम सब लोगों को सचेत रहना चाहिए। और जैसे ही अनलॉक शुरू हुआ था उसमें अब जो रफ्तार है वो अपनी कई गुना बढ़ा चुका है, क्योंकि जब तक लॉकडाउन 4 रहा तब तक जो है Panipat के अंदर जो आंकड़े थे वो थोड़ा स्थिर थे। तो जैसे ही अनलॉक 1 की शुरुआत की गई लॉकडाउन 5 में, तो आंकड़ों की जो संख्या है वो रफ्तार से और भी ज़्यादा बढ़ने लगी। और इस स्थिति में हम सब जो है, कुछ लोग बाज़ार के अंदर हैं बिना प्रिकॉशंस के साथ रहते हैं, कुछ भीड़ भाड़ वाले इलाके में इस तरह की जो स्थिति है वो देखने को मिलती है। तो हम सब लोगों को इस तरह की जो है कोरोना से संबंधित जो है लोगों को अवेयरनेस करनी चाहिए, क्योंकि जैसे ही अब जो है लोगों का जनसंपर्क बढ़ रहा है तो जनसंपर्क के ही अब मरीजों की संख्या भी बढ़ने लगी है। पहले जो मरीजों की संख्या थी वो कहीं ना कहीं बाहर से उनकी ट्रैवल हिस्ट्री होती थी, लेकिन अब जो है परिवार में कई कई सदस्य कोरोना से संक्रमित पाए जा रहे हैं। 13-17 की यदि बात की जाए, विकास नगर की यदि बात की जाए, तमाम ऐसे परिवार हैं जहां पर जो संक्रमण का खतरा है वो लगातार बढ़ रहा है। वहीं स्वास्थ्य विभाग द्वारा बिना जिसके अंदर कोरोना से संबंधित कोई लक्षण नहीं है तो उनको घर पर आइसोलेट किया जा रहा है, क्योंकि जो मरीजों की संख्या बढ़ती देख करके अब जो कोरोना से संक्रमित लोग हैं और उनके अंदर किसी प्रकार के कोई सिम्टम्स भी नहीं है तो घर पर रहने की सुविधा है, तो वहाँ पर भी रहने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने जो है रखा है। तो वहीं उस पर एएनएम और डॉक्टर की ड्यूटी लगाई गई है, जब जिसमें 3 से 4 बार उनसे रिपोर्ट की जाएगी। तो कहीं ना कहीं अब जो बढ़ते मरीजों को देख करके एनसी कॉलेज को भी कोविड हॉस्पिटल घोषित किया गया है, उसको अधिकृत किया गया है। दूसरी तरफ रोड धर्मशाला में भी मरीजों को रखने के लिए Panipat उपायुक्त द्वारा निर्देश दिए गए हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक बढ़ते संक्रमण और मरीजों की संख्या बढ़ते देखकर इस तरह के जो है कदम उठाए जा रहे हैं। तो ऐसे में आज Panipat में 7 कोरोना संक्रमित मरीज और मिले हैं, जिसमें एक डॉक्टर भी शामिल है। तो ऐसी स्थिति में हम सब लोगों को काफ़ी जागरूक रहना चाहिए और इस खबर को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों तक यह जानकारी पहुंचे और लोग सजग और जागरूक ज़रूर हों। तो इस स्थिति में हम सब आपको तस्वीरें फिर से दिखा दें। सेक्टर 12 में अब बैरिकेड्स लगा दिए गए हैं, जो निगम के अधिकारी हैं उन लोगों को भी जो है हिदायतें दी गई हैं, जो कमांडर्स की ड्यूटी लगाई गई है उनको रोज़ाना इसकी जो है रिपोर्ट Panipat उपायुक्त को देनी होगी। और बढ़ते संक्रमण को देख करके Panipat उपायुक्त द्वारा कड़े निर्देश दिए गए थे, जिनकी अब पालना साफ तौर पर देखी जा सकती है। सेक्टर 12 की तस्वीरें आप देख पा रहे हैं, तो वहीं हम कोरोना की भी सबसे पहले आपको अपडेट दे पा रहे हैं। जैसे ही हमारे पास खबर आई तो हम आपको बता रहे हैं कि Panipat के अंदर अब जो आंकड़ा है धीरे धीरे बढ़ सकता है। शाम को और भी जो है इसके आंकड़े बढ़ सकते हैं, क्योंकि अभी कुछ रिपोर्टों की जो है कुछ सैंपल्स की रिपोर्ट आनी अभी बाकी है। ऐसी स्थिति में हम सब लोगों को सजग और जागरूक रहने की ज़रूरत है, क्योंकि सेक्टर 12 में भी लगातार एक बार संक्रमण का जो खतरा है वो लगातार बढ़ गया था और यहाँ पर भी काफ़ी संक्रमित मरीज मिले थे। तो इस स्थिति में सब लोग प्रिकॉशंस के साथ रहें और यदि आप घर से बाहर निकल रहे हैं तो सजग जागरूक होकर के जाएं, नहीं तो आपकी एक छोटी सी लापरवाही कोरोना की आपके घर में दस्तक दे सकती है। तमाम लोग और तमाम khabre City Tehelka के माध्यम से हम आपको ऐसे ही दिखाते रहेंगे। लगातार इस खबर को आप शेयर करें। यदि आप यूट्यूब पर इसे देख पा रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आप फेसबुक पर इसे देख पा रहे हैं तो चैनल को फॉलो, लाइक और शेयर करना न भूलें। सहयोगी धर्मवीर सहरावत के साथ जितेंद्र अहलावत, City Tehelka, Panipat.
जन्मदिन से 12 दिन पहले 6 वर्षीय मासूम की हौद में डूबने से हुई मौत। दरअसल बिशन स्वरूप कॉलोनी में प्रेम अस्पताल के पास हौद में डूबने से 6 वर्षीय मासूम की मौत हो गई। देर रात परिजनों ने पुलिस को इसकी सूचना दी। मासूम के पिता ने बताया कि वह रिक्शा चलाता था, लेकिन लॉकडाउन में रिक्शा बंद होने के कारण वह सब्जी बेचने लगा। उसकी पत्नी मीरा घरों में काम करती है। शुक्रवार शाम करीब 5 बजे बड़े बेटे को लेकर सब्जी बेचने के लिए गया था। पत्नी भी काम पर गई हुई थी। वह 7 वर्षीय छोटी बेटी रानी और 6 वर्षीय छोटे बेटे आदित्य को घर पर ही टीवी देखते हुए छोड़ गए थे। करीब आधे घंटे के बाद वह लौट कर आया तो आदित्य घर पर नहीं था। रानी से पूछा गया तो उसने गली की तरफ इशारा कर दिया। तब पिता वापस रेहड़ी पर चला गया। शाम 3 बजे मां घर आई, तब भी आदित्य घर पर नहीं था। पिता सचिन ने बताया कि करीब 3.5 घंटे की खोज के बाद भी बच्चा नहीं मिला तो वह वापस घर पर आ गया। रात करीब 8:30 बजे लोगों के कहने पर कमरे के सामने बने हौद में तलाश की गई तो वहां मासूम आदित्य का शव पड़ा था।
बच्चा खेलते खेलते चला गया हौद के पास, हौद खुला हुआ था, पहले एक रास्ता हुआ था तो फिर भी इंतजाम नहीं किया उसने। ठीक है सर, इंतजाम नहीं किया तो वो ढक्कन लगाया था एक, फिर वो ऐसा लगा देता खुला हम, वो फिर उजार के फिर दूसरा दोबारा लगाया।
एक हफ्ता पहले हुआ, फिर दोबारा हुआ सर। ये 6 साल का है।
वहीं इस बारे में संजय कुमार ने बताया कि करीब 6 साल पहले उसकी 7 वर्षीय बेटी अन्नू की भी इसी हौद में डूबने से मौत हो गई थी। तब से अब तक मकान मालिक ने इसे कवर नहीं करवाया। Bureau report, city Tehelka.
आज के इस बुलेटिन में बस इतना ही। अगले बुलेटिन में फिर हाजिर होंगे कुछ और नई खबरों के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए City Tehelka सच के साथ। नमस्कार।